ओम श्री गणेशाय नमः। दिनांक 7 अगस्त 2020 शुक्रवार के दिन है। मासिक संकष्टी गणेश चतुर्थी का व्रत है। तो इस दिन जो भी स्त्री पुरुष इस व्रत को श्रद्धा के साथ करते हैं, श्रद्धापूर्वक भगवान गणेश जी का पूजन करते हैं और इनके इस व्रत कथा को श्रद्धापूर्वक श्रवण करते हैं, उनके जीवन में आने वाले तमाम दुख संकट बाधाएं भगवान गणेश जी की कृपा से दूर हो जाते हैं और कार्य क्षेत्र में उन्हें सफलता मिलती है। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियाँ व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो दिनांक 7 अगस्त 2020 शुक्रवार को संकष्टी चतुर्थी का उपवास रखा जाएगा। तो मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए इस व्रत को विशेष फलदायी माना गया है। भगवान गणेश जी को बुद्धि, बल और विवेक का देवता माना गया है। भक्तों के विघ्न, संकट और दुखों को हरने वाले भगवान गणेश जी को विघ्नहर्ता भी कहा गया है। तो संकष्टी चतुर्थी का तात्पर्य संकटों को हरने वाली चतुर्थी से लिया गया है। तो आइए अब हम जानते हैं इस व्रत के बारे में, इस दिन आपको कैसे पूजन करना चाहिए और इसकी व्रत कथा क्या है, क्या इस व्रत का महत्व है। तो पूजा की विधि इस प्रकार से है कि पौराणिक कथाओं के अनुसार चतुर्थी के दिन गौरी पुत्र गणेश जी की पूजा करना अति शुभ फलदायी होता है। तो इस दिन भक्तों को संकट से उबारने के लिए गणेश जी की पूजा अर्चना अवश्य ही करना चाहिए। चतुर्थी के दिन व्रत रखने वाले स्त्री पुरुष को प्रातःकाल सूर्योदय से पहले स्नान करके भगवान गणेश जी के सामने इस व्रत का संकल्प हाथ में जल, अक्षत, पुष्प लेकर के लेना चाहिए। इसके बाद अपने पूजा स्थल पर एक पटला बिछा करके उसके ऊपर लाल वस्त्र बिछा करके चावल से अष्टदल कमल बना करके अथवा चावल से ही स्वास्तिक बना करके भगवान गणेश जी की प्रतिमा अथवा मूर्ति को विराजित करना चाहिए और दिन भर इस दिन उपवास आपको रखना चाहिए। फिर भगवान गणेश जी की गंध, पुष्प, अक्षत के द्वारा 16 उपचार के द्वारा पूजन करना चाहिए। यह पूजन आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार कर सकते हैं। तो भगवान गणेश जी को पुष्प, अक्षत और दूर्वा अवश्य चढ़ाना चाहिए। नैवेद्य में मोदक का नैवेद्य और गुड़ का नैवेद्य आपको अर्पण करना चाहिए। गुड़ भगवान को अति प्रिय होता है और मोदक का नैवेद्य लगाने से भगवान गणेश जी को संतुष्टि मिलती है और दूर्वा अर्पण करने से भगवान गणेश जी की पूजा पूर्ण मानी जाती है और पूजा में और कार्य में हमको सिद्धि भी मिलती है। तो भगवान गणेश जी की पूजा करते हुए आपको उनके बीज मंत्र का उच्चारण भी करना चाहिए। ओम गम गणपते नमः, इस मंत्र का उच्चारण आपको करते रहना चाहिए। तो धूप दीप नैवेद्य अर्पण करने के बाद एक श्रीफल चढ़ाना चाहिए, उस पर पुष्प और दक्षिणा अर्पण करना चाहिए।
और अंत में कर्पूर से भगवान गणेश जी की आरती करना चाहिए और मंत्र पुष्पांजलि भगवान गणेश जी को फूल और अक्षत चढ़ाना चाहिए। हाथ जोड़ कर के प्रार्थना करना चाहिए। रात्रि के समय चंद्रमा को अर्घ्य प्रदान करना चाहिए और इस दिन आपको ब्राह्मणों को भोजन करवा करके दान दक्षिणा वस्त्र आदि दे करके संतुष्ट करना चाहिए। इस प्रकार से यह व्रत पूर्ण माना जाता है और उसके बाद स्वयं आपको भोजन ग्रहण करना चाहिए। इस दिन की व्रत कथा इस प्रकार से है। इस दिन इस व्रत कथा को श्रद्धापूर्वक श्रवण करने से इस व्रत का संपूर्ण फल मिलता है। भगवान गणेश जी की विशेष कृपा मिलती है। जीवन में आने वाले विघ्न संकट बाधाएं स्वतः गणेश जी की कृपा से दूर होने लगते हैं। तो कथा इस प्रकार से है कि एक बार नदी के तट पर भगवान शिव जी और माता पार्वती जी बैठे हुए थे। उसी दौरान माता पार्वती जी को चौपड़ खेलने का मन हुआ था, पर उस स्थान पर कोई तीसरा व्यक्ति नहीं था जो इस खेल में निर्णायक की भूमिका निभा सके। तो इस समस्या को सुलझाने के लिए भगवान शिव जी और माता पार्वती जी ने मिट्टी की एक प्रतिमा बनाई और दोनों ने मिट्टी से बने इस बालक को में जान डाल दी और इस बालक को निर्देश दिया कि इस खेल को तुम अच्छी तरह देखना, अंत में बताना कि इसमें जीत किसकी होगी। तो खेल में देवी पार्वती जी माता माता पार्वती जी जो, जो है भगवान शिव जी को मात देती नजर आ रही थी, पर भूल से बालक ने भगवान महादेव को जीता हुआ घोषित कर दिया, जिस पर देवी पार्वती जी उस बालक पर क्रोधित हो जाती है। क्रोध में आने के कारण माता पार्वती जी ने उस बालक को श्राप दे दिया। तो वह श्राप के कारण बालक अपंग हो गया, लंगड़ा हो गया। अपनी गलती के लिए वह बालक माता पार्वती से क्षमा याचना करने लगा, गिड़गिड़ाने लगा। लगातार क्षमा मांगने के कारण माता का दिल पसीज गया था। तो माता कहने लगी कि श्राप वापस करना उसके उनके बस की बात नहीं है, लेकिन श्राप मुक्ति के लिए बालक को संकष्टी चतुर्थी के व्रत की पूजा विधि उसको बतलाई। तो बालक ने पूरे विधि विधान और श्रद्धा और निष्ठा के साथ इस व्रत को पूरा किया। सच्चे मन से भगवान गणेश जी की पूजा अर्चना की। तो प्रसन्न होकर के गणेश जी ने उसकी शिवलोक में जाने की इच्छा को पूरा किया। हालांकि वहां पहुंच करके उन्हें केवल भगवान शिव जी के दर्शन हुए, क्योंकि माता पार्वती जी शिव जी से क्रोधित होकर के कैलाश पर्वत छोड़ करके चली गई थी। तो बालक ने संकष्टी चतुर्थी व्रत को जान करके भगवान शिव ने माता पार्वती जी को संतुष्ट करने के लिए यही व्रत किया था। इसी व्रत के प्रभाव से माता पार्वती जी कैलाश पर्वत पर वापस आ जाती है। उस बालक को माता पार्वती जी के दर्शन होते हैं और उस बालक को आशीर्वाद देती है। तो इस प्रकार से यह व्रत कथा संपूर्ण होती है। इस दिन जो भी स्त्री पुरुष इस व्रत को श्रद्धा के साथ करते हैं और भगवान गणेश जी की श्रद्धा पूर्वक भक्ति भाव से पूजन अर्चन करते हैं और इस व्रत कथा को श्रवण करते हैं, भगवान गणेश जी की कृपा से उनकी मनोकामनाएं पूरी होती है और जीवन में आने वाले दुख संकट बाधाएं भगवान गणेश जी की कृपा से दूर हो जाते हैं। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।
ओम गम गणपतये नमः, श्री गणेशाय नमः। फिर मिलेंगे।